इंडिया की टेस्ट टीम ने पहली मर्तबा 1992 में South Africa का टूर किया था और उसके बाद तकरीबन 31 इयर्स के टाइम पे इंडिया ने सात दफा South Africa का टूर किया है, लेकिन आज तक इंडिया की टीम South Africa में टेस्ट सीरीज जीतने में कामयाब नहीं हो पाई। इंडिया के लिए बड़े बड़े कप्तानों ने South Africa का टूर किया, चाहे वो राहुल द्रविड़, सौरव गंगुली या फिर महेंद्र सिंह धोनी और virat kohli हो जाएं, लेकिन कोई कप्तान भी आज तक South Africa को टेस्ट सीरीज नहीं हरा पाया South Africa में। 2006-7 में पहली मर्तबा इंडिया ने South Africa में टेस्ट मैच जीता था, जब बड़े नाम इंडिया की टीम में मौजूद थे, वीवीएस लक्ष्मण, सचिन तेंदुलकर, सौरव गंगुली। इंडिया ने South Africa की एक तगड़ी टीम को हराया था। श्रीशांत ने पांच विकेटें ली थी उस मैच में और एक इनिंग्स में South Africa को 84 पे ऑल आउट कर दिया था। रिसेंट हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो इंडिया ने 2021 में एक टेस्ट मैच South Africa को South Africa में हराया था और उस मैच में भी इंडिया की जो बॉलिंग थी उसने जबरदस्त अंदाज में क्लिक किया था। दोनों इनिंग्स में South Africa को 200 प्लस रन्स करने नहीं दिए थे इंडिया ने। कल पहला टेस्ट मैच खेला जाएगा इंडिया और South Africa के दरमियान, It's a Boxing Day test match. और ऑब्वियसली ये टेस्ट सीरीज चूंकि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का हिस्सा है तो इंडिया अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ जा रहा है। इंडिया की टीम में रविचंद्रन अश्विन, रविंद्रा जडेजा, virat kohli, रोहित शर्मा, शुभमन गिल, इन तमाम खिलाड़ियों की वापसी हुई है, जिसका मतलब ये है कि इंडिया इस टेस्ट सीरीज को ज्यादा सीरियसली ले रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली डब्ल्यूटीसी इंडिया ने दो मरतबा फाइनल खेला है डब्ल्यूटीसी का, एक मरतबा न्यूजीलैंड से, एक मरतबा ऑस्ट्रेलिया से, बट दोनों मरतबा इंडिया की टीम को शिकस्त हुई है। बट अब की बार इंडिया के प्लेयर्स खास तौर पे रोहित शर्मा बतौर कप्तान ना सिर्फ बड़े सीरियस दिखाई दे रहे हैं बल्कि वो बड़े वरिड भी दिखाई दे रहे हैं। और आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो उनका मूड था कि हम इतनी मेहनत करते हैं, इतना हार्ड वर्क करते हैं just because we want to win something, हम इतने अरसे से टूर कर रहे हैं South Africa का और हमें कामयाबी नहीं मिली South Africa में किसी भी टेस्ट सीरीज में। एंड I personally believe जिस तरह का यूनिट इंडिया ने तश्कील दिया है फॉर द टेस्ट सीरीज, ये बड़ा ब्राइट चांस है इंडिया के पास हिस्ट्री क्रिएट करने के लिए। थोड़ा सा इंडिया के स्क्वाड पे अगर हम नजर डालें तो ऑब्वियसली इस टीम में मोहम्मद शमी इंजरी के बायस अवेलेबल नहीं है, वो बाहर हो गए हैं। इसके अलावा इंडिया अपने यूजुअल यूनिट के साथ जा रहा है। जायसवाल को इंडिया ने अपनी टेस्ट की टीम में रखा है। इसके अलावा रविंद्रा जडेजा हैं, रविचंद्रन अश्विन, virat kohli हैं, मुकेश कुमार बॉलिंग में हैं, दीपक चाहर हैं। तो ये इंडिया की जो कुछ टीम हमें दिखाई दे रही है, ऑब्वियसली इसमें बॉलिंग ऑप्शंस बड़े जबरदस्त है इंडिया के पास। बुमराह, मोहम्मद सिराज नई बॉल के साथ जो है वो डेविस्टेटिंग साबित हो सकते हैं South Africa की कंडीशंस में। और बड़ी हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस है इस बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच की अराउंड द ग्लोब। 26 दिसंबर से शुरू होने वाले टेस्ट को चूंकि क्रिसमस की मुनासबत से ये बॉक्सिंग डे टेस्ट कहा जाता है और South Africa का किला उनका गढ़ समझा जाता है सेंचुरियन का ग्राउंड, क्योंकि इतनी आसानी से South Africa को आप सेंचुरियन में नहीं हरा सकते। And for India to win they have to make sure कि उनके बॉलर जबरदस्त परफॉर्म करें। बड़े डिजेक्टेड दिखाई दे रहे थे आज रोहित शर्मा, पहली मर्तबा मीडिया के सामने आए हैं वर्ल्ड कप का फाइनल हारने के बाद, और बड़ा जो है ना वो दुख दिखाई दे रहा था उनकी आवाज़ में भी कि इतनी मेहनत, इतनी हार्डवर्क के बाद जब कोई टीम वर्ल्ड कप का फाइनल हार जाती है तो ऑब्वियसली कप्तान का दुखी होना बनता है। और जिस तरह की परफॉर्मेंसेज इंडिया की वर्ल्ड कप में थी वो बड़ा ऑब्वियस था कि इंडिया जो है वो क्लियर फेवरेट से जीतने के लिए। खैर, talking about the South Africa series, एक गोल्डन चांस है इंडिया के इस गोल्डन बंच के पास कि South Africa को South Africa में हराएं। And for that to happen India चाहेगा कि अप the order run हो, चाहे वो रोहित शर्मा हो, शुभमन गिल हो, अगर जायसवाल खेलते हैं तो उनकी तरफ से रन, या फिर virat kohli, उनके लिए भी ये टूर बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जिस तरह रीसेंट डेवलपमेंट्स इंडियन cricket में भी हुई हैं virat kohli और रोहित शर्मा को लेके कि आप उन्हें सेपरेट करना चाह रहे हैं इंडिया की व्हाइट बॉल टीम से, तो you know just to showcase कि we are still in the game, just to showcase कि हम अभी तक उस मंच पे मौजूद हैं, उस तरह की फॉर्म, उस तरह की बारी कर सकते हैं। इन प्लेयर्स के लिए भी, रोहित शर्मा हो गए, virat kohli हो गए, इनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है ये टूर, बड़ा इंपॉर्टेंट है कि South Africa में अवे कंडीशंस में रन्स करना और इंडिया को सीरीज जितवाना और इंडिया के लिए सीरीज में अच्छी परफॉर्मेंस देना। दूसरी तरफ अगर हम बॉलिंग की बात कर लें तो काफी रेस्ट मिला है जसप्रीत बुमराह को, मोहम्मद सिराज, रविचंद्रन अश्विन, रविंद्रा जडेजा, इंडिया के जो बॉलर्स हैं वो ऑल गन्स ब्लेजिंग आएंगे, लेकिन मोहम्मद शमी को मिस जरूर किया जाएगा क्योंकि वो शमी थे जिन्होंने आठ विकेटें ली थी लास्ट टाइम जब इंडिया ने South Africa को South Africa में टेस्ट मैच हराया था बैक इन 2021 दिसंबर, और उस वक्त बड़ी इंप्रेसिव परफॉर्मेंस थी मोहम्मद शमी की। तो इंडिया मिस जरूर करेगा शमी को जो इंजरी के बायस इस टेस्ट मैच में शरीक नहीं है।